बॉलिवूट के Mr. Perfectionist आमिर खान की आने वाली फिल्म में दंगल के ट्रेलर ने इतिहास रच दिया है YouTube पर ट्रेलर रिलीज होने के 24 घंटे में ही दंगल का ट्रेलर सबसे ज्यादा देखी जाने वाला ट्रेलर बन गया है सुर्वा दिन ना करी थी पापा मना कुतिया कह रहा था पबिताना कमी नी हम ना भी दद्ये दोचर मैं हमिस्सा यो सोच के रोता रहा के छोरा होता तो देश के लिए कुस्ती मैं गोड लाता सिर्फ छे दुनों में ही दंगल के ट्रेलर को यूट्यूब पर 24 करोड से 20 ज्यादा बार देखा जा चुका है दंगल इसी साल दिसंबर में रिलीज होने जा रही है जिसमें हरियाना के पहलवान महावीर सिंग फोगाट की असल जिन्दगी को देखाया गया है फिल्म में आमिर खान का किर्दार एक सफल पहलवान का है जिसे बेटे की चाहत होती है ताकि देश के लिए वह स्वन पदल जीच सके लेकिं उसके घर में बेटियां चर्म distractions है एक बार तो वह हताश हो जाता है लिकिन बात में बेटियों को खुद प्रक्शिक्षत कर उन्हें विश्वस्तर का पहलवान बनाता है पहलवान पिता के किरदार में आमिर खान की अदाकारी बेहत संजीता है तो वहीं बेचियों के किरदार में फातिमा सनाश शेक और सान्या मलहुत्रा ने काम किया है हाला कि आमिर खान किरन राव और सिधार्थ रॉय कपूर के बैनर तले फिल्म का निर्माण हुआ है और नितेश दिवारी ने इनर्देशन किया है जे एक बाद हमें से याद रखना बेटा पर सिल्वर जितती ही तो आज नी तो कल लोग दन्या भूल जावेंगे कोड जितती ही तो मिसाल बन जावेगी और मिसालें तीच जाती हैं बेटा भूली नहीं जाती आणवी बोली में आमिर के डायलोक्स ने दर्शकों में उनकी मिस्टर पर्फेक्शनिस्ट की छवी को और मजबूत कर दिया है अब बस इंतजार है तो 23 दिसंबर का जब फिल्म में परदे पर दंगल रिलीस होगी देख ज़रेंगे टीपी लाइव